So hey guys, welcome back to another new vlog. आज के व्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए आज के इस व्लॉग को शुरू करते हैं। आज का हमारा व्लॉग है ना काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आज हम हैं बम्बई नगरिया यानी सपनों के शहर मुंबई में, और वो भी पता है आपको कहाँ पर? नहीं नहीं अभी नहीं बताएंगे। सबसे पहले आप लाइक करो, थोड़ी आगे चलते हैं, फिर आपको बताते हैं कि अब हम कहाँ पर हैं। अगर आप गेस कर सकते हो तो प्लीज़ गेस करो और कमेंट में सबसे पहले बता दो। तो भाई साहब आज हम हैं मुंबई के हाजी अली दरगाह पर, जहाँ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अस्सलाम वालेकुम, welcome, केम छो। तो आइए इस प्यारे से ब्लॉग को एक लाइक के साथ शुरू करते हैं। चलिए अब आपको दिखाते हैं हाजी अली का एंट्रेंस। तो ये देखिए फाइनली कुछ ऐसा है एंट्रेंस यहाँ का। ये इस तरह के आपको अगल बगल में दुकानें देखने मिल जाएंगी, जहाँ से आप ये चादर वगैरह ले सकते हो। दरगाह साइड का एंट्रेंस है, कुछ ऐसा है नज़ारा। ये यहाँ पे पानी अगल बगल और यहाँ पे एल एन टी का कंस्ट्रक्शन चालू है, पुराना रोड बंद कर दिया गया है। और ये देखिए इस साइड भी, और ये सामने प्यारा सा हाजी अली शाह बाबा का दरगाह। तो चलिए देखिए, अगर आपके भी मन में इस तरह का सवाल उठ रहा हो कि आखिरकार ये हाजी अली दरगाह पानी के बीचों बीच होने के बावजूद भी डूबता क्यों नहीं है, और अगर आपको ये भी लगता है कि बारिश के टाइम में हाई टाइड के कारण पानी में डूब जाता होगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और आज आपके मन में जो सवाल है ना, और उसका भी उत्तर मिल जाएगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, वीडियो को पूरा देखें। सपनों का शहर मुंबई हाई टाइड और बारिश के कारण पूरा डूब जाता है, लेकिन ये दरगाह बिल्कुल भी नहीं। इस दरगाह को पानी बिल्कुल भी टच नहीं कर पाता। ऐसा क्यों? आइए हम आपको बताते हैं इसका राज। हाजी अली दरगाह पानी में डूबता क्यों नहीं, इस बात में तो बहुत इंटरेस्ट है सबको और इंटरेस्टिंग फैक्ट है। और आपको पता है उससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग फैक्ट क्या है? विवेक तिवारी चैनल का सब्सक्राइब बटन। तो अभी के अभी सब्सक्राइब करो और जानो राज की बात। अब बारी है आपको दिखाते हैं यहाँ का नया रास्ता, क्योंकि अब रास्ता थोड़ा अंडर कंस्ट्रक्शन है तो बदल गया है। तो आप जब भी हाजी अली दरगाह आए तो भटके ना यहाँ वहाँ, इसीलिए आपको देखो the Haji Ali Dargah के पीछे साइड खड़े हो गए आपको दिखा रहे हैं यहाँ का रूट मैप। देखिए ये जो सीधा रोड गया है ये वहाँ तक, जो पत्थर सामने दिख रहा है वहाँ तक सही है, लेकिन वहाँ से आप ऐसे बाएं जाते यानी लेफ्ट साइड जाते हैं तो वो पुराना रास्ता हो गया। अब आपको राइट साइड मतलब राइट साइड से आना पड़ेगा, अंदर से वहाँ से आना है आपको, तब आप दरगाह के लिए ऐसे आप पहुँच जाएंगे, एंटर कर लेंगे। लेकिन फ़िलहाल कुछ ब्रिज का काम चल रहा है यहाँ पे I think. ये देखिए एल एन टी कंस्ट्रक्शन का काम चालू है, जो कि कोस्टल रोड बन रहा है। ये देखिए यहाँ से पूरा वो साइड तक बन रहा है, काफ़ी बड़ा ओवरब्रिज बन रहा है। I think future के लिए बहुत ही बढ़िया प्लानिंग है। तो कैसा लग रहा है ये सब, कुछ बदला बदला माहौल, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो प्लीज़ आप रास्ता ना भटके, ये सब देख लें आप। ऐसे आपको एंट्रेंस करना है, थोड़ा सा चेंजेस है, बाकी सब तो सेम ही है, मतलब हाफ जो रास्ता है वो चेंज हो गया, बाकी एंट्रेंस पूरा वही है। तो चलिए अब जिसका इंतज़ार है, जिसके लिए आप वीडियो को प्ले किए हैं, चलते हैं उसके अंदर। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप यहाँ पे पहुँचोगे कैसे, नज़दीकी स्टेशन कौन सा है। तो सबसे पहले नज़दीकी स्टेशन है आपको महालक्ष्मी स्टेशन और दूसरा मुंबई सेंट्रल लोकल स्टेशन, जो दोनों एक एक किलोमीटर की दूरी पर है। और तीसरा है जो एक किलोमीटर दूर है, यानी दो किलोमीटर दूरी पर है, ग्रांट रोड। ये आप तीनों स्टेशन से आप यहाँ पे आ सकते हैं बाय रोड, बाकी कहीं से भी आओ कोई दिक्कत नहीं है। तो हो गए रास्ते क्लियर, अब चलते हैं दरगाह के अंदर। फाइनली आप ये देखिए आपके सामने ये है चमचमाता संगमरमर पत्थर का
थोड़ा सा आगे आइए, आगे बेटा, आगे।
हाजी अली बाबा का एंट्रेंस। ये देखिए कुछ ऐसा है भाई साहब, जिस पत्थर से ना, जिस संगमरमर से ताजमहल बनाना, उसी पत्थर से ये भी बनाया गया है। आगे आपको पूरी जानकारी बताते हैं, चलिए चलते हैं पहले अंदर। हम एंट्री कर चुके हैं हाजी अली बाबा दरगाह के अंदर। क्या आपको दिखाते हैं एंट्रेंस गेट। तो ये देखिए, ये देखिए मेरे पीछे कुछ ऐसा है गेट। फिर सुकून है भाई यहाँ पे, मज़ा एकदम। बस एक लाइक बनता है। तो अब हम जा रहे हैं दरगाह के अंदर और आपको भी दिखाते हैं दरगाह के अंदर का नज़ारे। देखते हैं फ़ोन वगैरह अंदर अलाउड है कि नहीं। हमने भी ले लिया ये मन्नत का धागा, इससे मुरादें पूरी होती हैं। और हाँ, आप भी एक बार ज़रूर आइए हाजी अली, जल्दी आइए। तो चलिए अब आपको अंदर दिखाते हैं वाइड एंगल व्यू। अंदर इतनी सारी भीड़ है, ये देखिए। ऊपर से आज फ्राइडे जुम्मा का दिन तो और भी ज़्यादा पब्लिक है। ये देखिए, ये देखिए ये हो गया एंट्रेंस। और यहाँ पे फूल वगैरह मिलता है, चादर वगैरह आप ले सकते हो, जहाँ से हमने धागा परचेज़ किया है। ये कैंटीन वगैरह है, यहाँ पे शायद वो पानी वानी पी सकते हैं आप। और इस साइड में आपको शौचालय की व्यवस्था दी गई है। अभी ये दरगाह के अगल बगल में शायद कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, I think, मुझे ऐसा लग रहा है। ये देखिए आप, तो चलिए अंदर देखते हैं अब क्या है।
दर्शन करके आ गए दरगाह के अंदर से, तो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, आप ही क्या भी अपने फैमिली और दोस्तों के साथ शेयर कर दें ये दरगाह वाली वीडियो। भाई मुझे तो यहाँ पे बहुत शांति, बहुत पीस और बहुत ही सुकून मिला है यहाँ पे आके। तो प्लीज़ आप भी एक बार आके विज़िट करिए। देखिए मेरे पीछे ये समंदर का पानी और ये पत्थर, यहाँ पे बैठने के लिए मतलब सब कुछ इंतजाम है, बस आप एक बार आ जाइए। और ये देखिए पीछे सुंदर सा दरगाह। और हाँ, आपको एक बात बताते हैं, ये जो मतलब जिस पत्थर से बनाया गया ना इस दरगाह को, मतलब पूरी कारीगरी ने टोटल कारीगरी मतलब सेम ताजमहल की जैसी है। ताजमहल जिस पत्थर से बनाया गया है उसको ख़रीदा गया है राजस्थान से, और सेम उसी मर्चेंट से राजस्थान से यहाँ के पत्थर भी वहीं से ख़रीदे गए हैं। तो भाई साहब दोनों में कोई अंतर नहीं है, बस ये है कि वो ताजमहल और ये हाजी अली बाबा दरगाह है। ये जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं ना, ये सब खाना खाने के लिए, मतलब लंच करने के लिए, आराम करने के लिए ये प्लेस बना हुआ है। ये दो फ्लोर का है, क्योंकि मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, काफ़ी लंबा चौड़ा है। और ये भी भाई एकदम संगमरमर के पत्थर वाला बना है, काफ़ी ठंडक है यहाँ भी, कि मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए वो लोकेशन ये है ग्राउंड फ्लोर, ये फर्स्ट फ्लोर और उसके ऊपर सेकंड फ्लोर। ये दो फ्लोर ग्राउंड को लेके तीन फ्लोर का है। उस साइड वॉशरूम भी है I think. और यहाँ पे आप एकदम मज़े के साथ आराम कर सकते हैं। नीचे फर्श बहुत ही आरामदायक और ठंडा ठंडा है। आप यहाँ पे बैठ के ऐसे अंदर खाना वगैरह खा सकते हैं और फुल्ली एकदम आराम के साथ में फैमिली लेके आओ, चाहे पूरा बीस पच्चीस लोगों की टीम रहे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब आप देखो ये सीढ़ियों के रास्ते आप ऊपर भी जा सकते हैं और ऐसे आप अंदर खाना वगैरह खा सकते हैं। अगर नहीं भी लाते तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ सामने वो जो कैंटीन है वहाँ से खाना भी मिल जाएगा। आपके पास दोनों ऑप्शन है, वेज और नॉन वेज। ओके, तो आप इस बात का ध्यान रखें। ये दरगाह है, दरगाह के जस्ट सामने ही आपको ये आराम करने के लिए ये प्लेस मिल जाएगा। तो प्लीज़ आप यहाँ पे आइए, आप फैमिली के साथ अपने टाइम स्पेंड कीजिए, आराम कीजिए। और भाई मैं तो यही कहूँगा बस कि आप हाजी अली एक बार ज़रूर आइए। अब चलते हैं समंदर किनारे।
और हाँ, अब आइए मेन मुद्दे की बात करते हैं। तो आपको बता दें, हाँ भाई क्यों नहीं, आपको भी बेसब्री से इंतज़ार होगा कि भाई जिसके लिए हमने वीडियो पे क्लिक किया, जिसके लिए वीडियो देखने के लिए यहाँ तक आए, वो नहीं बता रहा बंदा अब तक। तो चलिए अब आपको फाइनली वो चीज़ हम बता देते हैं कि आखिरकार पानी में क्यों नहीं डूबता हाजी अली बाबा दरगाह। गूगल के अनुसार कहा जाता है कि जो हाजी अली बाबा थे उनकी लास्ट इच्छा ये थी कि जब उनकी डेथ हो तो उनके डेथ के बाद उनको ताबूत में रख कर, एक ता, बड़े से ताबूत में रखकर और उसके बाद समुद्र के बीचों बीच उनको विसर्जित कर दिया जाए। हैरानी वाली बात सामने आई, गूगल के अनुसार बताया जाता है कि मतलब उनकी ताबूत के अंदर समुद्र का एक बूंद भी पानी नहीं आया, वो हमेशा ऊपर तैरता ही रहा, तैरता ही रहा, न जाने कितने दिनों तक। तब से लोगों की श्रद्धा, लोगों का विश्वास, लोगों का प्यार, आखिरकार यहाँ पे फाइनली उन्हीं के नाम से एक बहुत ही फेमस और बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही बड़ा, बहुत ही सुंदर एक दरगाह का स्थापना किया गया है। तो एक बार आप प्लीज़ ज़रूर आइए और इस दरगाह पे अपनी मुरादें पूरी करिए, मन्नत मांगिए, मन्नत के धागे बांधिए, परिवार के साथ आइए। वाइड एंगल व्यू पूरा, इस साइड समंदर पूरा, यही तो समुंदर है खास बात, ये समुंदर और इस साइड भी समुंदर, जो कि कंस्ट्रक्शन चल रहा है यहाँ से लेके वहाँ तक। I think कुछ फ्यूचर में देखने को मिलेगा, कुछ ब्रिज वगैरह बन रहा है। और ये रास्ता सीधा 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 आया हुआ है और ये एंट्रेंस गेट बाबा हाजी अली का। तो एक बार देखिए आप, पानी के बीचों बीच, पानी यहाँ तक रोड पे आ जाता है, रोड ढक जाता है, रोड डूब जाता है, लेकिन दरगाह के पास पानी टच भी नहीं होता। भाई साहब ये है आपका प्यार, हमारा विश्वास। वाइड एंगल व्यू कैसा लग रहा है एक बार आप कमेंट करके ज़रूर बताना, स्क्रीनशॉट लेना तो ले सकते हैं आप, मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है। ये है एंट्रेंस गेट और यही मैं दिखाया था ना, ये तीन फ्लोर का जो ग्राउंड फ्लोर को लेके ये जो बैठने वाली बिल्डिंग है यहीं पे इस साइड में ही है। वहाँ से निकल चुके हैं घर के लिए अपने। भाई साहब भीड़ तो इतनी हो गई, इतनी हो गई पूछो मत। प्लस आज सबसे अच्छी बात ये जुम्मा, आज फ्राइडे के दिन हम वहाँ पहुँचे और भीड़ हद से ज़्यादा, सबसे ज़्यादा तो डेली नमाज़ पढ़ने वाले लोग। और भाई साहब बहुत अच्छा लगा, बहुत सुकून मिला। एक बार आप ज़रूर जाना। अप्रॉक्स बताया जाता है लोगों के अनुसार कि एक हफ्ते में कम से कम एक लाख से अधिक पब्लिक वहाँ पे विजिट करती है, इतना तो कंफर्म ही है। भाई साहब एक लाख लोग एक हफ्ते में हैंडल करना, वो भी अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, अगल बगल में रोड पूरा कंस्ट्रक्शन में, पूरा कच्चा रोड है। भाई साहब सल्यूट है हैंडल करने वाले को सब कुछ। So that's all guys from this vlog. मिलते हैं आपसे एक नए व्लॉग में, तब तक के लिए वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करें, और चैनल पर नए हो, ये हमारी पहली मुलाकात है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को फैमिली में, रिश्तेदारों में, दोस्तों में हर जगह शेयर करें। लेकिन भाई साहब शेयर ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।